Hello everyone, welcome to my channel Physics by Neetu. Today we will discuss very important topic diffraction of light at single slit. हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में Diffraction of light के बारे में अच्छे से अंडरस्टैंड कर लिया था। अब देखो diffraction of light at single slit, ये आपके पास एक Single Slit है, ठीक है, ए भी हमने इसको नाम दिया, ये वाली स्लिट है इस तरह से एक, क्लियर, ओके। ये जो स्लिट है इसकी जो आपके पास विड्थ है ये ए, ए के बराबर हमने मान ली ये वाली इसकी विड्थ, ठीक है, स्मॉल ए। अब ये जो आपके पास स्लिट है और ये आपके पास स्क्रीन है यहाँ पे, ठीक है, जहाँ आप ऑब्जर्व करोगे तो स्क्रीन और स्लिट के इनके बीच का डिस्टेंस क्या ले लेंगे, कैपिटल डी। अब देखो यहाँ पे आपके पास सोर्स ऑफ लाइट होगा, है ना, तो इतना पोर्शन क्या है, ये ओपन पोर्शन है, है ना। तो क्या होगा देखो, वैसे तो इतना पोर्शन ही क्या होना चाहिए था, इतना ही इल्यूमिनेट होना चाहिए था, है ना, पर इतना ना होके ये कितना होगा, बड़ा होगा इससे, due to diffraction of light. देखो जैसे ही लाइट यहाँ से आएगी, ठीक है, जैसे कॉर्नर से पास करती है, क्या होता है Diffraction of light, जैसे ही लाइट कॉर्नर से, शार्प कॉर्नर से पास करती है तो वो बैंड हो जाती है टुवर्ड्स द शेडो पोर्शन। देखो ये इसका, इस ये वाला शेडो पोर्शन है, इसकी शेडो कहाँ बननी थी, यहाँ पे बन रही है, शेडो पोर्शन है ये वाला, है ना। तो जो लाइट है वो बैंड हो जाएगी टुवर्ड्स द शेडो पोर्शन, इधर को जाएगी, और इस वाले कॉर्नर से भी क्या करेगी, लाइट बैंड हो जाएगी, इसका शेडो पोर्शन यहाँ है, इसकी तरफ को बैंड हो जाएगी, है ना। तो जो ब्राइट पोर्शन है वो इतना ना होके कितना हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा इतना, क्लियर है, ओके ओके। तो देखो मान लो कि ये जो ब्राइट पोर्शन है, ये, ये जो है, ये वाला जो है, ये कहाँ तक दिख रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक दिख रहा है, ठीक है, ब्राइट पोर्शन। तो जो बीच में जितना भी होगा आपके पास, ये कौन सी होगी, एक ब्राइट फ्रिंज होगी, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज का नाम देंगे हम इसको। और ये कहाँ से कहाँ तक होगी, देखो जितनी ये यहाँ होगी उतनी ही यहाँ पे होगी, है ना, ये पोर्शन पूरा का पूरा ब्राइट है। और उसके बाद क्या होता है देखो, फिर यहाँ पर फ्रिंजेस बनती है, जैसे इंटरफेरेंस में बनती थी। ये अगर आपके पास क्या है देखो यहाँ पे, और इसके ऊपर क्या होता जाएगा फिर ब्राइट डार्क ब्राइट डार्क, उस तरह की फ्रिंजेस बनती जाती हैं, और इधर भी लाइक इंटरफेरेंस। बट जो इंटरफेरेंस में है उसमें क्या होता था कि जो फ्रिंज विड्थ थी वो क्या रहती थी, कांस्टेंट रहती थी। बट इस वाले केस में क्या हो जाता है, जो भी आपके पास ब्राइट फ्रिंज है उसकी जो इंटेंसिटी है ना वो धीरे धीरे कम होती जाती है, क्लियर, ओके। अब ये देखो ये फ्रिंजेस, इनको हम क्या कहेंगे, डिफ्रैक्शन फ्रिंजेस। अब ये क्यों बन रही है यहाँ पे, देखो इंटरफेरेंस में तो बन रही थी जब हमने यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट किया था, है ना, उसमें तो क्यों बन रही थी, उसमें तो बिकॉज हमारे पास दो सोर्स थे यहाँ पे, स्लिट एस वन और एस टू थी, उनसे जो वेव्स आ रही थी वो सुपरपोज कर रही थी एक दूसरे के साथ, है ना। अब इस वाले में क्या हो रहा है देखो, ये है तो Single Slit है, है ना, पर इस Single Slit में भी तो क्या है देखो, यहाँ पे है जो आपका मेन सोर्स है, वहां से वेव्स आ रही हैं, वेव फ्रंट बन रहे हैं, और अकॉर्डिंग टू हाइगन प्रिंसिपल क्या है, जो भी आपके पास वेव फ्रंट पे जितने भी पॉइंट्स होते हैं वो क्या होते हैं, as a source of new disturbance. तो यहाँ पे जो भी वेव पहुंच रही है, है ना, वहां पे जितने भी पॉइंट्स हैं, मान लो ये कितने, ये बहुत सारे पॉइंट्स हैं यहाँ पे इस स्लिट में, ठीक है, तो वो क्या करेंगे, वो कैसे बिहेव करते हैं, as a source of new disturbance. तो इन सबसे वेव्स निकलेंगी और वो जो वेव्स है वो आपस में सुपरपोज करेंगी, इस वजह से वो फ्रिंजेस बनती हैं इधर इधर। क्लियर हो गया आपको बात? ओके, अब देखो हमारा मेन पॉइंट क्या है, हमें क्या निकालना है इस वाले डेरिवेशन में, जो सेंट्रल आपके पास ब्राइट फ्रिंज है वो इतनी बड़ी बनेगी। अब इस केस में देखो ये पूरा का पूरा क्या है, ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज ही बनेगी, है ना। तो इसकी हमें विड्थ फाइंड आउट करनी है और हमें कैसे पता चलेगा कि कहाँ तक होगी ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, वो कैसे पता लग-, लगेगा हमें? देखो जैसे ही हमने क्या कहा, इसमें भी डार्क और ब्राइट फ्रिंजेस बनती हैं, ठीक है। तो जैसे ही फर्स्ट डार्क फ्रिंज जहाँ बनेगी, जहाँ पे भी फर्स्ट डार्क फ्रिंज बनेगी, ठीक है, उससे नीचे सारी की सारी क्या होगी, ये पूरी की पूरी सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज ही होगी। और यहाँ पर भी इसके नीचे जहाँ पर भी जो फर्स्ट वाला जो डार्क फ्रिंज बनेगी, ठीक है, उसके जो ऊपर होगी यहाँ पे, ये सारे की सारी क्या होगी, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज ही है, है ना। तो हमें क्या फाइंड आउट करना है बेसिकली, अगर हमें पता लग गया कि जैसे मान लो यहाँ तक, यहाँ तक मान लो कि ये इल्यूमिनेट हो रहा है पूरा का पूरा, तो ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है, तो यहाँ पर क्या बनेगा, फर्स्ट डार्क फ्रिंज। क्लियर हो रही है आपको बात, ये फर्स्ट डार्क क्यों है? बिकॉज ये फर्स्ट डार्क होगा तभी तो हमें पता चलेगा कि ये जो सेंटर वाली जो है इसकी विड्थ कितनी है। सेंटर वाले की विड्थ कैसे पता चलेगी, जहाँ पे फर्स्ट वाला डार्क आ गया उसके नीचे क्या होगा, ब्राइट ही पोर्शन होगा सारा। और यहाँ पर भी जब फर्स्ट डार्क आ जाएगा इसके ऊपर कितना होगा, पूरा ब्राइट ही होगा, है ना। तो यहाँ पे अब हम क्या निकाल रहे हैं, देखो हमने ये वाला डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, किसका, फर्स्ट डार्क फ्रिंज बनेगी यहाँ पे अब इस केस में। क्लियर हुआ आपको क्यों? ठीक है, पहले अब हमारा वर्क ये वाला है, हमें ये वाली चीज फाइंड आउट करनी है। और सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज की जब आपको विड्थ निकालनी होगी पूरे के पूरे की, तो देखो ये वाली चीज जितनी ये बनेगी उतनी ये बनेगी यहाँ पे, इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे फिर इन दोनों डिस्टेंसेस को। क्लियर? देखो ये वाली डेरिवेशन ऑलमोस्ट सेम है जैसे हमने फ्रिंज विड्थ निकाली थी इंटरफेरेंस के केस में, ये वाला जो टॉपिक हमने किया था, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पे हमने फाइंड आउट करना है, देखो पहले ये वाली जो चीज़ है, अगर यहाँ पे हम सेंटर इसके यहाँ पे करते हैं तो हम इस, इसे भी क्या कहेंगे, हम इसको central bright fringe, C B से डिनोट कर रही हूँ मैं इसको, ठीक है, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है ये वाला। क्लियर? ओके, अब यहाँ पे हमने निकालनी है फर्स्ट डार्क फ्रिंज, ये वाला पॉइंट। मान लो ये पॉइंट आपके पास पी है, ठीक है, ये डिस्टेंस भी हमें फाइंड आउट करना है, तो ये डिस्टेंस आप मान लो कितना है, वाई, ठीक है। अब देखो अगर ये सेंटर की बात करें, इसको हम इससे ज्वाइन करें, इसको इससे ज्वाइन करें, तो पाथ डिफरेंस क्या है, जीरो। इसी वजह से यहाँ पे क्या बनती थी, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज बनती थी। क्लियर, जैसे इंटरफेरेंस में होता था। अब यहाँ पे अगर आपको फाइंड आउट करना है तो देखो इन दोनों को ज्वाइन करेंगे, देखो ये ए पॉइंट है, ये देखो ये बहुत सारे पॉइंट मैंने शो किए हुए हैं यहाँ पे, मीन्स यहाँ पे क्या होंगे, बहुत सारे पॉइंट्स होंगे ये, और ये क्या कर रहे हैं, सबकी सबकी वेव्स निकल रही है यहाँ से, वो सुपरपोज करती हैं, तभी जाके इनके ऊपर क्या बनती है, यहाँ पे डिफ्रैक्शन फ्रिंजेस बनती हैं, ठीक है। अब बी पॉइंट से देखो हमने ये, ये वाले ले लिया पॉइंट, यहाँ से आएगी देखो फिर इस तरह से, क्लियर है यहाँ पे, ओके। अब देखो ये वाली और ये वाली दोनों का क्या है, पाथ डिफरेंस डिफरेंट डिफरेंट है, सेम नहीं है। सेंटर वाले में तो सेम था, यहाँ पे देखो ये कम डिस्टेंस इसको ट्रेवल करना पड़ रहा है वेव को और इसको ज्यादा करना पड़ रहा है, तो इनके बीच में पाथ डिफरेंस होगा। तो पाथ डिफरेंस देखो कैसे हम फाइंड आउट करेंगे, हमने जैसे इंटरफेरेंस में किया था, हम क्या कर लेंगे यहाँ पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेंगे, देखो ये हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया इस पे, ठीक है। ये परपेंडिकुलर इसे हम नाम दे देंगे एम, ठीक है। ये वाला परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया यहाँ पे, ये क्या है 90 डिग्री। क्लियर है आपको ये वाली चीज? देखो ये वाला पाथ और ये, अब तो ये सेम लग रहा है, हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया यहाँ से, ये दोनों डिस्टेंस तो ऑलमोस्ट सेम है। अब जो आपके पास पाथ में डिफरेंस है वो कौन सा है, B M, B M path ही उसको ज्यादा, अ, ट्रेवल करना पड़ा यहाँ से, तो B M is a path difference. Same जैसा हमने इंटरफेरेंस में किया था, अगर आपने वो टॉपिक बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड किया है तो ये डेरिवेशन सेम है वैसी, ठीक है। अब देखो बी एम, तो यहाँ पे हमने राइट डाउन कर लिया पाथ डिफरेंस क्या है आपके पास, बी एम, ये वाला, ये पाथ डिफरेंस हो गया, ओके। अब अगर ये वाला एंगल देखो, ये वाला एंगल अगर हम मान रहे हैं कौन सा है, ये थीटा है, ये एंगल कौन सा है, थीटा, ओके। तो यहाँ से अब हम देखो साइन थीटा का निकालें, थीटा के सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर, और ये बेस है ना, perpendicular upon hypotenuse, sorry perpendicular के सामने वाला क्या है, हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो यहाँ से साइन थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास, perpendicular B M divided by A hypotenuse equal to किसके बराबर हो गया, साइन थीटा के बराबर। क्लियर है ये स्टेप, है ना। मैंने पहले ही आप राइट डाउन कर लिया, देखो आपको अंडरस्टैंड होना चाहिए, मेन बात वो है, अदरवाइज बहुत लॉन्ग Video बन जाता, ठीक है। और आप इसको राइट डाउन कर सकते हो बी एम, जो आपके पास पाथ डिफरेंस है, बी एम है पाथ डिफरेंस, ठीक है। तो बी एम इक्वल टू किसके बराबर आ गया, ए साइन थीटा। क्लियर हुआ आपको ये वाली चीज, है ना, ओके। अब देखो path difference for dark fringe, अब हम डार्क फ्रिंज की बात कर रहे हैं बिकॉज देखो ये डार्क फ्रिंज हमने ली हुई है, ठीक है। अगर हम डार्क फ्रिंज की बात करें तो इस वाले केस में डिफ्रैक्शन में बस ये चीज आपको याद रखनी है, ये इंटरफेरेंस वाले से डिफरेंट है। हम सबसे पहले का, आपने क्या किया, जो पाथ डिफरेंस है डार्क फ्रिंज के लिए वो एन लैम्डा होता है इसमें, ठीक है। पाथ डिफरेंस क्या होता है, एन लैम्डा। अगर हम देखो इंटरफेरेंस की बात करें, ये टॉपिक है वो तो यहाँ पे ब्राइट फ्रिंज के लिए पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होता था, बस ये डिफरेंस है, तो आपने ये याद रखना है, ठीक है। इस वाले में इंटरफेरेंस में ब्राइट फ्रिंज के लिए होता है और यहाँ पे डार्क फ्रिंज के लिए होता है। तो डार्क फ्रिंज के लिए क्या हो गया, पाथ डिफरेंस एन लैम्डा होता है, ये, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगर एन लैम्डा होता है पाथ डिफरेंस इसके लिए और ये पाथ डिफरेंस हमने अभी निकाला, तो ए साइन थीटा किसके बराबर आ जाएगा, एन लैम्डा के बराबर। क्लियर है यहाँ तक, है ना। ओके, अब देखो ये वाली चीज हमने इस तरह से राइट डाउन कर ली, तो यहाँ से साइन थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, N lambda divided by A, इसे फर्स्ट मान लो, यहाँ तक क्लियर है। ओके, अब देखो as angles are very very small, है ना, एंगल बहुत स्मॉल है ये वाले, because देखो ये वाला और ये वाला डिस्टेंस बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, उसकी वजह से ये एंगल कितने हैं सब बहुत स्मॉल है। तो साइन थीटा को हम राइट डाउन कर सकते हैं टेन थीटा के बराबर, आपको पता है, और टेन थीटा को थीटा की तरह राइट डाउन कर सकते हैं, ये सब बराबर होता है अगर एंगल स्मॉल होते हैं, हम ऐसे राइट डाउन कर सकते हैं, है ना। तो फर्स्ट वाले को हम क्या राइट डाउन कर सकते हैं, साइन थीटा की जगह थीटा ही राइट डाउन कर सकते हैं। तो थीटा इक्वल टू होता है N lambda divided by A. देखो यहाँ पे हम इसलिए इस चीज पे स्ट्रेस कर रहे हैं because diffraction of light में जो है थीटा की जो वैल्यू है ये मायने रखती है, ठीक है, इस पे ज्यादा स्ट्रेस दिया गया हुआ है। इसे हम कहते हैं थीटा को एंगुलर पोजिशन। क्या है ये, एंगुलर पोजिशन, आपको याद रखना है, ठीक है। थीटा एन क्या है, किसकी, इसकी वैल्यू किसके बराबर आ गई, सिंपल हमने साइन थीटा की वैल्यू निकाली N lambda divided by A, because हमने कहा कि डार्क फ्रिंज के लिए जो पाथ डिफरेंस है वो एन लैम्डा होता है, इसको हमने इक्वेट किया और यहाँ से थीटा की वैल्यू आ गई आपके पास N lambda divided by A. कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? वेयर थीटा इसको बोलते हैं हम क्या, एंगुलर पोजीशन। तो देखो हमने एंगुलर पोजीशन की वैल्यू तो हमें पता लग गई, एंगुलर पोजीशन क्या हुआ, ये वाला जो थीटा है, ठीक है, एन की वैल्यू वन पुट करेंगे अगर, तो फर्स्ट वाली किसकी एंगुलर पोजीशन, डार्क फ्रिंज की, हम डार्क की बात कर रहे हैं यहाँ पे, याद रखना है because हम डार्क निकाल रहे हैं पहले, ठीक है। तो फर्स्ट वाली डार्क फ्रिंज की जो एंगुलर पोजीशन होगी वो कैसे निकलेगी, अगर एन की वैल्यू हम वन पुट करें तो थीटा वन किसके बराबर आ जाएगा, देखो लैम्डा बाय ए, क्लियर है। और सेकंड वाली की एंगुलर जो आपके पास पोजीशन है किसके लिए, डार्क फ्रिंज वाले के लिए, जो एंगुलर पोजीशन होगी वो क्या होगी, n equal to two put करेंगे, n equal to two put करेंगे तो two lambda divided by A and so on. इस तरह से आप फाइंड आउट कर सकते हो एंगुलर पोजीशन, ठीक है। इसमें मेन जो है आपके पास वो एंगुलर पोजीशन निकालने से मतलब है, ठीक है। ये वाला डिस्टेंस इतना मायने नहीं रख रहा है इस वाले या डिफ्रैक्शन के केस में, पर फिर भी हम इसको निकालेंगे, ठीक है, because numericals maximum इसके बेस पे हैं, पर आपको ये वाला डिस्टेंस भी पता होना चाहिए। ये, ये वाली बात क्लियर होगी, डार्क फ्रिंज के लिए हम कैसे एंगुलर पोजीशन फाइंड आउट करेंगे, क्लियर, ओके। अब हम निकाल लेते हैं ये वाला डिस्टेंस, जो इसका एक्चुअल डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक जो हमने इंटरफेरेंस में भी लिया था, है ना, यहाँ से यहाँ का ये वाला डिस्टेंस मान लो वाई है, ये वाला हमें फाइंड आउट करना है। तो देखो ये सेम उसी तरह से करेंगे जैसे हमने इंटरफेरेंस में किया था, सिर्फ इसमें एंगल्स थोड़े याद रखने हैं आपको। कैसे, देखो ये वाला चीज तो हमने ये थीटा एंगल मान लिया, ठीक है, ये जो सेंटर वाला पॉइंट है इसको ओ मान लो, ठीक है, ये जो सेंटर वाला पॉइंट है इसको भी पी से ज्वाइन करो, ये वाला देखो, इसे भी हमने, या सॉरी इधर को होगा ज्वाइन, है ना, इधर कहीं, ठीक है, ये वाला ज्वाइन कर लिया। अब देखो एंगल्स की बात, ठीक है, अगर ये यहाँ पे परपेंडिकुलर है 90 डिग्री है तो ये भी 90 डिग्री होगा, ठीक है, बिकॉज ये अभी देखो हमें दिख नहीं रहा है, ये बहुत दूर है, ये सब लाइंस कैसी होंगी, पैरेलल होती हैं आपस में, ठीक है। अगर ये इसके परपेंडिकुलर है तो इस लाइन के भी ये परपेंडिकुलर होगा, क्लियर। अब ये एंगल थीटा है, ये 90 डिग्री है, तो ये वाला कौन सा एंगल होगा, ये थीटा है, ये 90 है, तो ये वाला एंगल जो थर्ड वाला एंगल इस ट्रायंगल का है, छोटी वाले ट्रायंगल का, ये क्या हो गया 90 माइनस थीटा, क्लियर, ओके। अब हमें कौन सा एंगल निकालना है, हमें ये वाला एंगल निकालना है, ये वाला इस सेंटर वाली लाइन के साथ, और जो ये ओ है ये किसके साथ बना रहा है, पी के साथ, इसके साथ, इसके बीच का एंगल निकालना है हमें, क्लियर, ओके। अब आप ध्यान से देखो, देखो ये वाली जो ये वाली लाइन और ये सेंटर की लाइन, इनके बीच में 90 डिग्री का एंगल है। दोबारा देख लो, ये वाली लाइन और ये सेंटर वाली लाइन, इसके बीच में देखो, जब आप खुद ड्रॉ करोगे तो आपको इजी होगा, आप जूम करके भी देख सकते हो, ये वाला ये 90 डिग्री का एंगल है पूरा का पूरा, और ये इतना वाला एंगल हमने अभी कहा ये 90 माइनस थीटा है। अब ये एंगल बच गया, तो ये कैसे निकालोगे आप, टोटल 90 है और ये 90 माइनस थीटा है, तो हम क्या करेंगे, टोटल 90 में से क्या माइनस कर देंगे, 90 माइनस थीटा, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ये कैंसिल थीटा, तो ये वाला एंगल कौन सा बन गया आपके पास, थीटा, ठीक है। ये वाला एंगल थीटा निकल गया, क्योंकि अब हमने यहाँ से क्या निकालना है, इसकी वैल्यू को कर, निकालने के लिए हमें ये वाली चीज करनी पड़ती है, ठीक है। अब ये देखो हमने यहाँ पे क्या कहा है, पोजीशन ऑफ, अब हम कौन सी निकाल रहे हैं, वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। हमने कहा position of dark fringe, position निकालनी है कि डार्क फ्रिंज कहाँ बन रही है, ठीक है। तो उसके लिए क्या बोलेंगे हम दोबारा, वही एंगल्स आर वेरी स्मॉल, तो हम साइन थीटा को कैसे राइट डाउन कर सकते थे, टेन थीटा के लिए। देखो टेन थीटा की जो वैल्यू हम निकालते हैं वो किसके लिए निकालते हैं, जब हमें ये डिस्टेंस निकालना होता था, क्लियर है। ऐसा ही हमने कहाँ किया था, इंटरफेरेंस में भी किया था, है ना। तो यहाँ पे एंगल्स आर वेरी स्मॉल, तो साइन थीटा को हम टेन थीटा राइट डाउन कर सकते हैं। तो जो इक्वेशन वन थी, देखो ये आपके पास इक्वेशन वन है, ठीक है, ये इस, इसे हम कैसे राइट डाउन कर सकते हैं, देखो इक्वेशन वन कैसे बन जाएगी, tan theta equal to, visible है टेन थीटा, टेन थीटा किसके बराबर आ जाएगा, वहां पे साइन थीटा था N lambda divided by A, अब हम साइन की जगह टेन लिख सकते हैं, तो tan theta equal to N lambda divided by A. हमने क्यों किया, बिकॉज हमें वाई की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, ठीक है। क्लियर, कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पे बच्चे मैक्सिमम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए ये वाली डेरिवेशन थोड़ी टफ लगती है, ठीक है। तो देखो ये अब हमें टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है, तो देखो ये है थीटा एंगल आपके पास ये वाला, ठीक है। यहाँ से आपको क्या निकालनी है, टेन थीटा की वैल्यू। तो ये वाली लो आप ट्रायंगल, ये जो बीच वाली है, देखो ये वाली ओ पी, ये वाली, ये वाला, ये वाला, ये वाली ट्रायंगल, ठीक है, ये और ये वाली ट्रायंगल, तो यहाँ पे देखो टेन थीटा निकालना है आपको, थीटा के सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर, और ये हो गया बेस, तो परपेंडिकुलर क्या है आपके पास y, और बेस क्या है डिस्टेंस कैपिटल डी, तो टेन थीटा की वैल्यू क्या आ गई आपके पास y divided by D. Clear, ये किसके बराबर हो जाएगा अब n lambda divided by A, और यहाँ से y की वैल्यू क्या आ गई n capital D lambda divided by A. Clear, निकल गया हमारे पास ये वाला डिस्टेंस, कौन सा, ये वाला। अगर यहाँ पे आपको फर्स्ट डार्क फ्रिंज का डिस्टेंस निकालना है फर्स्ट वाले का, तो वन पुट करेंगे तो D lambda divided by A, और सेकंड वाली डार्क फ्रिंज का निकालना है तो एन की वैल्यू टू पुट करेंगे। इस तरह से निकाल सकते हो आप। क्लियर है यहाँ तक, कोई प्रॉब्लम नहीं आई थिंक यहाँ तक, है ना। ओके, ये तो होगी अब किसकी बात, डार्क फ्रिंजेस की। अब अगर हमें वैसे ही ब्राइट का भी देखना है तो फटाफट आप देख लो, ठीक है। ब्राइट का कैसे होगा, फॉर ब्राइट फ्रिंज, इसके लिए भी आपको देखो हमें पाथ डिफरेंस पता होना चाहिए। Path difference for bright fringe, bright fringe के लिए जो पाथ डिफरेंस होता है Diffraction of light के लिए, वो आपको याद रखना है, वो ये होता है two n plus one lambda divided by two. Clear है। अब उस तरह से याद नहीं रखना है कि इंटरफेरेंस से अपोजिट होगा यहाँ पे, है ना। इंटरफेरेंस में क्या था देखो, जो हमने वहां पे डार्क के लिए किया था वो टू एन माइनस वन था, यहाँ प्लस वन होता है, ठीक है। तो आपने इस तरह से याद रखना है जो ये है। तो ये ब्राइट फ्रिंज के लिए पाथ डिफरेंस कितना होता है डिफ्रैक्शन में, two n plus one lambda divided by two. तो बस अब हम जो पाथ डिफरेंस की वैल्यू थी वो क्या थी, ए साइन थीटा, सिंपल ये वाली, ए वाली सा, ए, ए, ए साइन थीटा, है ना। ए साइन थीटा की जगह एन लैम्डा कब किया था, जब हमने डार्क के लिए निकाला था। अब, अब किसके लिए निकाल रहे हैं हम, ब्राइट के लिए निकाल रहे हैं। तो ब्राइट के लिए आपके पास क्या होता है, जो पाथ डिफरेंस है वो क्या कहा हमने, two n plus one lambda by two. तो ए साइन थीटा किसके बराबर आ जाएगा, सिंपल अब two n plus one lambda by two. यहाँ से थीटा की वैल्यू आप निकाल दो, है ना। थीटा की वैल्यू क्या आ गई, two n plus one lambda by two a. और थीटा क्या होता था, एंगुलर पोजीशन। इसमें हमने एंगुलर पोजीशन कहा कि वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एंगुलर पोजीशन ऑफ किसकी निकली है, ब्राइट फ्रिंज के लिए। एंगुलर पोजीशन का जनरल Formula ये वाला हो गया। और फर्स्ट वाला जो आपके पास ब्राइट फ्रिंज है उसकी एंगुलर पोजीशन कैसे निकालोगे, एन की वैल्यू वन पुट करोगे तो three lambda divided by two a. और सेकंड वाले की निकालनी आपको एंगुलर पोजीशन ब्राइट फ्रिंज के लिए तो five lambda divided by two a. Clear, ये तो निकल गई एंगुलर पोजीशन। और हमने क्या कहा, अगर हमें एक्चुअल पोजीशन फाइंड आउट करनी है तो उसके लिए हम क्या कहते थे, Formula यही वाला यूज होना है, देखो ये वाला ही, पर साइन की जगह क्या पुट करेंगे हम, tan theta, because angles are small. और अगर हमें वो वाली डिस्टेंस की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती थी ये, तो हम क्या कर लेते हैं, साइन की जगह क्या यूज करते हैं, टेन थीटा। देखो साइन थीटा की जगह tan theta. Then equation two becomes, जो भी आपके पास ये इक्वेशन टू मान लो ये वाली, ठीक है, ये वाली क्या बन जाएगी देखो अब आपकी, यहाँ पे हम साइन की जगह क्या ले लेंगे, टेन ले लेंगे, a tan theta equal to इसके बराबर आ गया। और टेन थीटा आपने यहाँ पे कैलकुलेट किया, टेन थीटा की वैल्यू क्या है, capital Y divided by D.
ये वाली वैल्यू हम यहाँ पुट कर देंगे y divided by D, और ये इसके बराबर आ जाएगी। कोई प्रॉब्लम यहाँ पे है ना, और यहाँ से y की वैल्यू आ जाएगी ये वाली। और ये कौन सा डिस्टेंस हो गया, फर्स्ट ब्राइट फ्रिंज का। अगर आपको निकालना है तो n की वैल्यू वन पुट करेंगे तो n की वैल्यू यहाँ पे वन पुट कर लोगे आप। और सेकंड वाली ब्राइट फ्रिंज का डिस्टेंस निकालना है किससे, ये सेंटर से निकाल रहे हैं हम, ठीक है। तो सेकंड वाले का क्या करेंगे आप, एन की वैल्यू को टू पुट कर देंगे इस तरह से। क्लियर, ये वाली चीज क्लियर है। और यहाँ पे ये आपके पास क्या बन गई, यहाँ पे ये एंगुलर पोजीशंस हो गई ब्राइट फ्रिंज के लिए। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो हमें फ्रिंज विड्थ फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो फ्रिंज विड्थ में जो आपके सिलेबस में है वो मैक्सिमम क्या है, जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है उसकी फ्रिंज विड्थ आपको फाइंड आउट करनी है, ठीक है। जो सेंटर वाली है इसकी फ्रिंज विड्थ आपको फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो देखो पहले इस वाली चीज़ को देख लो, देखो यहाँ पे मैंने ड्रॉ किया है, ये आपके पास क्या है, ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है, ठीक है, जो भी है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक इल्यूमिनेट हो रहा है पोर्शन, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, ये है इसकी सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है ना, क्योंकि फर्स्ट वाला ये क्या होगा, ये फर्स्ट डार्क, ये कौन सा है, ये वाला पॉइंट, ये फर्स्ट डार्क है और यहाँ पर भी फर्स्ट डार्क बनेगा, इतना इल्यूमिनेटेड पोर्शन है, ये सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज होगी, है ना। तो ये वाला पोर्शन हमने ये वाला लिया हुआ इधर, क्लियर है। ये फर्स्ट डार्क है और ये फर्स्ट डार्क है नीचे भी, है ना, और ये हो गया सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज। अब फर्स्ट डार्क के लिए एंगुलर पोजीशन की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है, वही मैंने राइट डाउन किया है एंगुलर पोजीशन। फर्स्ट वाले डार्क फ्रिंज की जो एंगुलर पोजीशन है वो क्या है, लैम्डा बाय ए। देखो हम किसकी बात कर रहे हैं, देखो ये वाला डार्क के लिए, डार्क के लिए जो एंगुलर पोजीशन है वो क्या आई थी, ये वाली देखो N lambda by A. First के लिए क्या आएगी, लैम्डा बाय ए, तो देखो ये है लैम्डा बाय ए, फर्स्ट वाले डार्क की एंगुलर पोजीशन, ठीक है, ये भी लैम्डा बाय ए यहाँ पे भी होगी। और सेकंड वाले के लिए क्या करेंगे, टू टू पुट करेंगे तो two lambda divided by A. ये फर्स्ट डार्क है, ये सेकंड डार्क है, उसकी एंगुलर पोजीशन ये है, ये भी second, two lambda by A. Clear, okay. वैसे हमने ब्राइट के लिए फाइंड आउट किया था, ये वाला Formula आया था। फर्स्ट वाली जो ब्राइट फ्रिंज है उसकी एंगुलर पोजीशन कहाँ थी, three lambda divided by two है, तो ये वाली इन दोनों डार्क के बीच में ब्राइट बनेगी, two three lambda divided by two है। और यहाँ पर भी देखो, यहाँ पे ब्राइट बन रही है three lambda divided by two है। और सेकंड वाली कहाँ बनेगी, five lambda divided by two है, यहाँ पे भी ये इस तरह से बन रही है, ठीक है। अब हमें क्या निकालनी है, जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है उसकी विड्थ फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम उसकी क्या निकालेंगे, एंगुलर फ्रिंज विड्थ। कौन सी फ्रिंज विड्थ, एंगुलर। एंगुलर की बात अगर हम करेंगे, देखो सेंट्रल एंगुलर ब्राइट फ्रिंज जो भी आपके पास है उसकी विड्थ आपको फाइंड आउट करनी है। तो देखो ये वाला एंगल भी थीटा है, ये वाला एंगल भी थीटा है, थीटा होता है ना जो आपके पास एंगुलर पोजीशन होती है, तो टू थीटा के बराबर आ गया, है ना। देखो ये फर्स्ट डार्क है, ये भी फर्स्ट डार्क है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो आपके पास थीटा की वैल्यू है, देखो ये वाली, जब आपने फर्स्ट वाली थीटा की वैल्यू वन पुट की तो क्या हो गया, एन की वैल्यू वन पुट की तो lambda divided by A, theta की वैल्यू तो टू टू थीटा आपके पास क्या आ गया, two lambda divided by A. देखो ये भी लैम्डा बाय ए है, ये भी लैम्डा बाय ए है, है ना। तो ये आ गई इसकी आपकी जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है आपकी, उसकी एंगुलर विड्थ जो है टू लैम्डा डिवाइडेड बाय ए वाला Formula आपको हमेशा याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है।
क्लियर है? ये आपकी क्या है, एंगुलर फ्रिंज विड्थ ऑफ किसकी, सेंट्रल, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज की जो एंगुलर विड्थ है वो ये आ गई। अब अगर आपको क्या फाइंड आउट करना है, देखो एक्चुअल से, आपको एक्चुअल विड्थ फाइंड आउट करनी है, इसकी एक्चुअल विड्थ फाइंड आउट करनी है, तो वो कैसे फाइंड आउट करोगे आप, ये वाला डिस्टेंस वाई जितना ये होगा उतना ही वाई यहाँ पे होगा, डिस्टेंस वो वाला भी, इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे, है ना। जो ये, ये क्या था, फर्स्ट वाले डार्क का डिस्टेंस यहाँ से और यहाँ से लेके यहाँ तक भी क्या होगा, फर्स्ट वाले डार्क का जो डिस्टेंस होगा, उन दोनों को ऐड कर लेंगे तो वो क्या निकल जाएगी, जो एक्चुअल आपकी क्या है फ्रिंज विड्थ है सेंटर वाले ब्राइट फ्रिंज की, आप समझ रहे हो, है ना। तो y प्लस वाई होगा, दोनों को ऐड करेंगे तो देखो अब हम क्या कर रहे हैं, जो फर्स्ट वाले डार्क का, डार्क की पोजीशन थी ये वाली y, इसकी वैल्यू हमने फाइंड आउट की थी यहाँ पे, देखो ये इसका जनरल Formula निकला था। अगर n की वैल्यू वन पुट करेंगे तो capital D lambda divided by A आएगा आपके पास, है ना। तो ये वाला डिस्टेंस कौन सा आ गया आपके पास, देखो ये हम राइट डाउन कर लेते हैं। ये अगर आप, आप वाई वन की बात कर रहे हो डार्क वाले की फ्रिंज की, वन डी लिख दो डार्क के लिए, ठीक है। तो ये क्या है आपके पास, capital D lambda divided by A, इतना इधर को होगा और इतना ही यहाँ को होगा, देखो ये वाला डिस्टेंस भी है ना, ये भी क्या होगा, देखो वाई फर्स्ट डार्क का जो डिस्टेंस है capital D lambda divided by A. तो अगर हमें एक्चुअल निकालना है, अभी तो हम एंगुलर की बात कर रहे थे, है ना, एंगुलर वाला हमने फाइंड आउट किया, अब हम एक्चुअल अगर विड्थ निकालना चाहते हैं सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज की, तो ये प्लस ये हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम क्लियर है। ये वाला डिस्टेंस हमने देखो जनरल Formula यहाँ निकाला था, एन की वैल्यू वन पुट की, जितना ये है देखो D lambda divided by A, ये भी capital D lambda divided by A, ये दोनों ऐड हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे देखो यही किया हमने, D lambda divided by A plus D lambda divided by A, और ये किसके बराबर आ गया आपके पास, two capital D lambda divided by A. ये दोनों फॉर्मूलेज इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद कर लेने हैं। सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज की जो एंगुलर विड्थ है वो, और जो आपके पास एक्चुअल सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज की विड्थ है वो ये वाली है, क्लियर। और देखो बाकी वैसे आपके सिलेबस में नहीं है, वैसे आप निकाल सकते हो, है ना। अगर आपको क्या निकालना होता था, डार्क की आपको विड्थ निकालनी होती थी तो क्या करते थे आप, सेकंड वाली ब्राइट से फर्स्ट वाली ब्राइट को माइनस कर दोगे, है ना। एंगुलर पूछा है तो एंगुलर, एंगुलर वाली की ये वाली, ये वाली आ जाएगी, और अगर आपको नॉर्मल वाला डिस्टेंस पूछना है तो फिर आप दूसरा वाला निकाल दो, है ना। ये, ये, इस वाले ब्राइट वाले, सेकंड वाली ब्राइट वाले से फर्स्ट वाली ब्राइट को माइनस कर दो तो डार्क वाले की फ्रिंज विड्थ निकल जाएगी, है ना। पर आपके सिलेबस में मैक्सिमम ये सेंट्रल वाले ही पूछते हैं। तो देखो ये टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, थोड़ा सा लेंथी है बट ईजी है। आपने अगर इंटरफेरेंस वाले अच्छा से किया है ये वाला टॉपिक, देखो ये हमने ये भी अच्छे से अंडरस्टैंड किया था, फ्रिंज विड्थ इन इंटरफेरेंस, है ना, उसी की तरह ये सिर्फ पाथ डिफरेंस की थोड़ा चेंज किया हुआ है, है ना। तो आपने अच्छे से देख लेना है। Okay, thank you.